नमस्कार दोस्तों, ashu Gk trick में आपका स्वागत है। भगवान जांगिड़ केकड़ी अजमेर व्याख्याता इतिहास, उनके द्वारा सहयोग किया गया ताकि हम प्रथम प्रश्न पत्र की भी एक टेस्ट सीरीज शुरू कर सकें। तो आशा करता हूं कि जितने भी लोग फर्स्ट ग्रेड की तैयारी कर रहे हैं वह एक बार इस वीडियो को ज़रूर देखें और शेयर ज़रूर करें अच्छा लगे तो, और सुझाव दें ताकि हम इसमें परिवर्तन कर सकें। ये हमारा पहला प्रयास है। आज का पहला प्रश्न, वह कौन सा मौर्य सम्राट था जिसने जैन धर्म स्वीकार किया? तो यहाँ बात करते हैं सबसे पहले जैसे अशोक मौर्य। अशोक मौर्य बिंदुसार का पुत्र था। किसका पुत्र था? बिंदुसार का पुत्र, बिंदुसार का पुत्र था। आप इस प्रकार याद कीजिए, देखो ए बी सी, इसको अपने उल्टा लिख दें तो इस प्रकार होगा सी बी ए। चंद्रगुप्त मौर्य इस वंश का संस्थापक, फिर उसका पुत्र बिंदुसार, बिंदुसार का बेटा अशोक मौर्य। तो यहाँ अशोक मौर्य किसका बेटा है? बिंदुसार का बेटा है और बौद्ध धर्म का अनुयायी था। यह किसका अनुयायी था? बौद्ध धर्म का। प्रश्न क्या है हमारा? जी आपने बिल्कुल सही जवाब दिया है, लेकिन मैं कुछ एक्स्ट्रा प्रश्न आपको बता रहा हूं, उनको आप नोट कीजिए। इसका उत्तर जैन धर्म को स्वीकार करने वाला चंद्रगुप्त मौर्य। चंद्रगुप्त मौर्य मौर्य वंश का संस्थापक था। 321 ईसा पूर्व भी मान सकते हैं, 322 ईसा पूर्व भी अपने कह सकते हैं। चंद्रगुप्त मौर्य जो था इसे सेंड्रोकोटस या एंड्रोकोटस भी कहा गया है। सेंड्रोकोटस या एंड्रोकोटस भी कहा गया है। आप इसको नोट कर सकते हो कि सेंड्रोकोटस की पहचान किसने की थी? विलियम जोन्स ने। किसने की थी? विलियम जोन्स ने। बिंदुसार के लिए अगर मैं बात करूं, बिंदुसार जो था आजीवक संप्रदाय का अनुयायी था। किसका अनुयायी था? आजीवक संप्रदाय का अनुयायी था। बिंदुसार को वायु पुराण में क्या कहा गया है? मद्रसार। क्या कहा गया है वायु पुराण में? मद्रसार कहा गया है। जैन ग्रंथों में क्या कहा गया है? सिंहसेन। क्या कहा गया है? सिंहसेन। बाकी नेक्स्ट जो वीडियो आएगा उसमें भी कुछ हम इनके बारे में जिक्र करेंगे। थोड़ा थोड़ा आप यहीं से शुरुआत करते हैं। और बृहदत्त, ये मौर्य वंश का अंतिम सम्राट, अंतिम सम्राट मौर्य वंश का ये क्या है? अंतिम सम्राट है। चंद्रगुप्त मौर्य ने जैन धर्म किससे ग्रहण किया? प्रश्न पूछा गया तो उत्तर आप लोगों का सही है, बिल्कुल जैन धर्म अपनाया था। किसके द्वारा? भद्रबाहु के द्वारा, भद्रबाहु के द्वारा। और संलेखना विधि थी एक, जिसे संथारा विधि भी कहते हैं। दो सौ अठानवे ईसा पूर्व, जगह है श्रवण बेलगोला कर्नाटक, श्रवण बेलगोला कर्नाटक। वहां पर इन्होंने अपना शरीर का त्याग किया था। यानी संलेखना विधि वो होती है जिसमें अन्न जल ग्रहण नहीं किया जाता, ठीक है। और अगर प्रश्न पूछा जाए कि एक मुद्रा राक्षस जो ग्रंथ है विशाखादत्त का, उसमें चंद्रगुप्त मौर्य को क्या कहा गया है? उसमें कहा गया है, नोट कर लीजिए आप, वृषल, यानी निम्न कुल का। किस कुल का कहा गया है? निम्न कुल का कहा गया है। इसके अलावा मैंने बता दिया आपको, सेंड्रोकोटस कहा गया है, एंड्रोकोटस कहा गया है, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न आज का, सुदर्शन झील का निर्माण किसने करवाया था? सुदर्शन झील, तो ऑप्शन आपके सामने है। ये सभी किसी ना किसी के गवर्नर है। तुषास, सुविशाख, चक्रपालित किसी ना किसी के समय गवर्नर रहे थे। तो इसका निर्माण करवाया गया। पहले तो सुदर्शन झील है कहाँ पर, बात करते हैं, सौराष्ट्र प्रांत में है। कहाँ पर है? सौराष्ट्र प्रांत में। सौराष्ट्र प्रांत गुजरात, कहाँ है? गुजरात में सुदर्शन झील। ये किन नदियों पर है? नदियों का नाम है पलासिनी, पलासिनी व सुवर्ण सिकता, सुवर्ण सिकता नदियों के जल के पास को रोककर बनाई गई। इसे तड़ाग बांध, इसे तड़ाग बांध आप नोट करते रहिए, तड़ाग बांध या तराग बांध भी कहते हैं। नमस्कार सभी जो जुड़ रहे हैं उन सभी का तराग बांध भी कहते हैं। निर्माण करवाने वाला व्यक्ति पुष्यगुप्त वैश्य था, जो चंद्रगुप्त मौर्य का गवर्नर था। तो इस प्रश्न का उत्तर यह है। तुषास्प कौन था? ये अशोक का गवर्नर था। किसका गवर्नर था? अशोक का गवर्नर था। सुविशाख किसका गवर्नर था? रुद्रदामन का। रुद्रदामन का गवर्नर था। शक शासक थे रुद्रदामन, उनका गवर्नर। चक्रपालित गुप्त वंश के एक शासक थे, उनका नाम क्या बोलते हैं उसको, स्कंदगुप्त। स्कंदगुप्त, इनके समय चक्रपालित प्रणदत्त, पूरा नाम जैसे कह सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न, मौर्य काल में पैदल सेना की वह टुकड़ी जो किराए पर ली जाती थी उसे क्या कहते थे? आपके सामने चार ऑप्शन है, मौर्य, आटविक, भूतक, मित्र। देखो पिलनी एक इतिहासकार हुए हैं, पिलनी, उन्होंने मौर्य काल की जो सेना थी उसे चतुर रंगनी कहा है। चतुर चतुरंगनी कहा है। इसमें क्या था कि चार अंग वाली सेना, एक दो तीन चार अंग वाली सेना। एक सेना जो होती थी उसे कहते थे पैदल, एक होती थी गज सेना, एक होती थी अश्व सेना और एक होती थी रथ सेना। तो इसमें जो उत्तर है उसका ये होगा भूतक। क्या उत्तर होगा? भूतक। जो मूल पैदल सेना थी उसे मौर्य कहा गया। आठविक वन्य जातियों की सेवा, कौन सी? वन्य जातियों की सेना, वन्य जातियों की सेना। और टुकड़ी जो किराए पर ली जाती थी वो भूतक होगी। मित्र यानी मित्र राज्य की सेना, मित्र में तो उत्तर दिया हुआ है, मित्र राज्य की सेना, आप नोट कर लीजिए। नेक्स्ट प्रश्न, मौर्य काल में राजस्व संग्रह विभाग के प्रमुख को क्या कहते थे? सन्निधाता, समाहर्ता, आटविक, व्यवहारिक। तो मैं आपको इसके बारे में बताऊं जी, आप प्रयास कीजिए। देखो, सन्निधाता जो होता था उसे बोलते थे कोषाध्यक्ष। क्या बोलते थे? कोषाध्यक्ष। सन्निधाता कौन था? कोषाध्यक्ष था सन्निधाता, ठीक है। समाहर्ता ये राजस्व संग्रह विभाग के प्रमुख को कहते थे, तो आपका उत्तर सही है समाहर्ता। आटविक, आटविक यानी अरण्य, तो ये वन विभाग का अधिकारी था। वन विभाग के अधिकारी को क्या कहते थे? आटविक। व्यवहारिक क्या था? व्यवहारिक यानी व्यवहार, फौजदारी न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश कौन है? फौजदारी न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश क्या कहलाता था? फौजदारी न्यायालय का न्यायाधीश व्यवहारिक कहलाता था, न्यायाधीश व्यवहारिक कहलाता था। लेकिन इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा? समाहर्ता। नेक्स्ट प्रश्न, सर्वप्रथम अशोक के अभिलेखों की खोज किसने की? अशोक, देखो अशोक के अभिलेखों से भी पुराना राजस्थान में भी एक अभिलेख बताते हैं, बडली का अभिलेख। कौन सा अभिलेख? बडली का अभिलेख। और चंद्रगुप्त मौर्य के भी थे सोहगरा महास्थान अभिलेख। सोहगरा वाला है जो गोरखपुर उत्तर प्रदेश में है, महास्थान अभिलेख जो है वो बोगरा बांग्लादेश में है, ठीक है। अब इनमें प्रश्न ये पूछा गया है कि अशोक के अभिलेखों की खोज किसने की? तो देखो, पढ़ने वाला अलग था, खोज करने वाला अलग था। तो सबसे पहले जॉन मार्शल, इनके बारे में आप जानते हो, इन्होंने हड़प्पा सभ्यता को हड़प्पा सभ्यता को सिंधु घाटी सभ्यता नाम दिया। क्या नाम दिया था? सिंधु घाटी सभ्यता, Indus valley civilisation. John Marshall ने 1921 में एक समाचार पत्र निकाला, लंदन वीकली। कौन सा समाचार पत्र? London weekly. उसमें बताया गया कि वैदिक काल से भी पुरानी जो सभ्यता है वो सिंधु घाटी सभ्यता है। अलेक्जेंडर कनिंघम कौन था? इसने भारतीय पुरातत्व विभाग जो है उसके प्रथम संस्थापक या महानिदेशक यही थे। पुरातत्व विभाग के महानिदेशक कह सकते हैं या संस्थापक कह सकते हैं इनको, संस्थापक। तो दो बच गए, टी टी फेंतलर और जेम्स प्रिंसेप। तो खोज करने वाला व्यक्ति था टी फेंतलर 1750 ईस्वी में। कब की थी? 1750 ईस्वी में। जेम्स प्रिंसेप, इसने सबसे पहले अशोक के शिलालेखों को पढ़ा था अठारह ईस्वी में। अशोक के शिलालेख प्राकृत भाषा में है। किस भाषा में है? प्राकृत भाषा में है, जिनके बारे में अलग से एक वीडियो बनाया जाएगा और आपको अच्छे से समझाया जाएगा। तो प्रश्न पूछा जाए कि खोज करने वाला व्यक्ति कौन है? टी फेंतलर। और उसके बाद पढ़ने वाला व्यक्ति कौन है? पढ़ने वाला व्यक्ति जेम्स प्रिंसेप। नेक्स्ट प्रश्न, अशोक मौर्य की कलिंग विजय जो दो सौ इकसठ ईसा पूर्व की जानकारी किस शिलालेख से मिलती है? तो आपके सामने है तेरहवां शिलालेख, पांचवां शिलालेख, चौथा शिलालेख, प्रथम शिलालेख। चार आपके सामने दिए हुए हैं। तो मैं बता दूं आपको कि जो पांचवां शिलालेख था इसमें राज्याभिषेक के तेरहवें वर्ष उसने धम्म महामात्रों की नियुक्ति की, धम्म महामात्रों की नियुक्ति की। चौथा शिलालेख, चार है तो युद्ध नहीं होगा, धम्म होगा। चार है तो युद्ध नहीं होगा, धम्म होगा। तो इसने युद्ध घोष की जगह, युद्ध घोष की जगह, युद्ध घोष की जगह धम्म घोष को अपनाया था, धम्म घोष को अपनाया था। जी बिल्कुल सही है आप सभी का। तेरहवें शिलालेख में जानकारी मिलती है इसके बारे में। प्रथम शिलालेख में पशु बलि निषेध है, पशु बलि निषेध, पशु बलि निषेध के बारे में जानकारी प्राप्त होती है। तो कलिंग युद्ध की जानकारी दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में। नेक्स्ट प्रश्न, वह कौन सा मौर्य सम्राट था जिसने धर्म स्वीकार किया? ये हो चुका है। मौर्यकालीन नगर प्रशासन में किस समिति के द्वारा जनगणना, जन्म मृत्यु का पंजीकरण किया जाता था? दूसरी समिति, तीसरी समिति, चौथी समिति, पांचवी समिति। देखो, नगर प्रशासन की छह समितियां थी। कितनी थी? छह समितियां थी। प्रत्येक समिति में पांच सदस्य थे। कितने सदस्य थे? पांच सदस्य होते थे। अब यहाँ दूसरी, तीसरी, चौथी, पांचवी दी हुई है, तो इनके बारे में मैं बताऊं। दूसरी जो समिति थी उसमें विदेशियों की देखभाल, किसकी देखभाल? विदेशियों की देखभाल। आप जवाब दीजिए, विदेशियों की देखभाल। ठीक है। तीसरी जो समिति थी इसके बारे में मैं बता दूं कि इस प्रश्न का उत्तर यही है। जनगणना, जन्म मृत्यु का पंजीकरण किसमें किया जाता था? तीसरी समिति में। चौथी समिति चार में व्यापार और वाणिज्य, व्यापार और वाणिज्य से संबंधित थी, वाणिज्य। ठीक है। और काला बाजारी की रोकथाम कौन सी में थी? काला बाजारी से संबंधित, यानी उसकी रोकथाम के लिए, काला बाजारी की रोकथाम के लिए पांचवी समिति। तो प्रत्येक समिति में कितने सदस्य थे दोस्तों बताओ? जी बिल्कुल सही, पांच सदस्य, छह समितियां। मौर्य काल में आपातकालीन कर को क्या कहा गया है? आपातकालीन कर उसे क्या कहा गया है? हिरण्य, बलि, प्रवेश्य, प्रणय। देखो चार ऑप्शन आपके सामने है। हिरण्य जो था वो भू राजस्व कर था, भू राजस्व कर। और आपातकालीन कर के बारे में पूछा गया है तो उसका उत्तर है सही आपका प्रणय। आयात कर क्या कहलाता था? प्रवेश यानी प्रवेश कर रहा है तो वो कर क्या कहला, आयात माने प्रवेश हो गया। बलि कर यानी प्रवेश वो हो गया, और सॉरी बलि कर जो है वो भूराजस्व कर है, बलि कर है वो क्या है? भूराजस्व कर है। हिरण्य कर वो है जो नगद लिया जाने वाला कर, नगद लिया जाने वाला कर, नगद लिया जाने वाला कर कौन सा है? हिरण्य कर। प्रवेश्य आयात कर, प्रणय आपातकालीन कर। तो इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा? प्रणय। नेक्स्ट प्रश्न, कथा सरित सागर का लेखक कौन था? चार नाम दिए गए हैं, सोमदेव, क्षेमेंद्र, विशाखादत्त, भद्रबाहु। भद्रबाहु से ही चंद्रगुप्त मौर्य ने जैन धर्म ग्रहण किया था। तो इन सभी का उत्तर मैं बता दूं। देखो विशाखादत्त है, इसने एक ग्रंथ लिखा है मुद्रा राक्षस। कौन सा लिखा है? मुद्रा राक्षस। ये किसके द्वारा लिखा गया है? विशाखादत्त के द्वारा लिखा गया है। वृत्त कथा मंजरी, प्रश्न आ जाए, वृहत कथा मंजरी नामक ग्रंथ की रचना किसने की? क्षेमेंद्र ने। कथासरित सागर का उत्तर होगा सोमदेव। क्या होगा? सोमदेव। भद्रबाहु का भी एक ग्रंथ लिखा गया है कल्पसूत्र। कल्पसूत्र जैन आचार्य थे ये। नेक्स्ट प्रश्न, इंडिका नामक पुस्तक का लेखक कौन था? बहुत आसान है, जवाब दीजिए आप, पर इसमें एक्स्ट्रा जो बातें हैं वो मैं बता देता हूं आपको। देखो, चाणक्य का मूल नाम क्या था? कौटिल्य। क्या नाम था? कौटिल्य नाम था। किसकी रचना की है? अर्थशास्त्र की। किसकी की है? अर्थशास्त्र की। अर्थशास्त्र के रचयिता कौन है? चाणक्य। इंडिका नामक बिल्कुल सही है आपका उत्तर मेगस्थनीज। मेगस्थनीज कौन था? सेल्यूकस निकेटर का राजदूत। सेल्यूकस निकेटर का राजदूत था और चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आया था। किसके दरबार में आया था? चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में। चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आया था। सिकंदर नाम आया। सिकंदर की थल सेना का सेनापति कौन है? सेल्यूकस। सिकंदर की थल सेना का सेनापति कौन था? सेल्यूकस था। सिकंदर कहाँ का शासक है? मकदूनिया का। कहाँ का शासक है? मकदूनिया का शासक था। पिता का नाम फिलिप द्वितीय। फिलिप द्वितीय। सिकंदर को विश्व विजेता कहा गया है। क्या कहा गया है? विश्व विजेता कहा गया है। विश्व विजेता किसे कहा गया है? सिकंदर को कहा गया है। ठीक है, और सिकंदर के बारे में बताऊं, इसकी मृत्यु कहां पर हुई थी? बेबीलोन में। कहां पर हुई थी? बेबीलोन में। भारत पर आक्रमण कब किया था? 326 ईसा पूर्व में। राजा पोरस पर आक्रमण किया था झेलम नदी के किनारे। कौन सी नदी के किनारे? जिसे वितस्ता का युद्ध कहते हैं। कौन सा युद्ध? वितस्ता का कह दो, हाइडे स्पीच का युद्ध कह दो। ठीक है, तो इंडिका पुस्तक के लेखक कौन हो गए? मेगस्थनीज। नेक्स्ट प्रश्न, मौर्यकालीन स्थानीय प्रशासन में 400 गांवों के समूह को क्या कहते थे? संग्रहण, खारवटिक, खारवटिक नहीं होगा, आठविक होगा, स्थानीय द्रोणमुख। मौर्यकालीन स्थानीय प्रशासन में 400 गांवों के समूह को क्या कहते थे? सही है, खारवटिक होगा, क्योंकि आठविक तो वो दूसरा था जो वन्य जातियों की सेना थी। यहाँ समूह के बारे में पूछा गया है, 400 गांवों के समूह। संग्रहण जो था वो 10 गांवों का समूह था। कितने गांवों का? 10 गांवों का समूह से क्या कहा गया है? संग्रहण कहा गया है। खारवटिक 200 गांवों का समूह है। स्थानीय 800 गांवों का समूह है। तो इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा? द्रोणमुख। ये कितने गांवों का समूह है? 400 गांवों का समूह। देखो आप सभी ऑनलाइन हो, ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें ताकि क्या है कि फर्स्ट ग्रेड के लोग हमारे साथ जुड़ें। तो मैं कोशिश करूंगा कि जियोग्राफी के, हिस्ट्री के जो भी टॉपिक होंगे मैं यूट्यूब पर उपलब्ध करवा दूंगा आपको, ताकि हमारी तैयारी अच्छी हो सके। और करंट जीके के भी अपने वीडियो शुरू करेंगे, लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा लोग जुड़ें तभी पता चलेगा कि फर्स्ट ग्रेड की तैयारी करने वाले कितने हैं। आप लोगों में कंपटीशन होगा तभी मुझे पता चलेगा कि हमारी तैयारी कैसी है, किस प्रकार चल रही है। ठीक है, मौर्य काल में कष्टक शोधन न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश को क्या कहते थे? कष्टक शोधन न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश को क्या कहते थे मौर्य काल में? पोतवाध्यक्ष। देखो पोतवाध्यक्ष जो था वो माप तोल का अधिकारी था। किस तोल का अधिकारी था? माप तोल का अधिकारी था। मुद्राध्यक्ष ये था पासपोर्ट अधिकारी। कौन सा था? पासपोर्ट अधिकारी था। परदेष्टा इसको कह सकते हैं कंटक शोधन न्यायालय का न्यायाधीश या फौजदारी न्यायालय का न्यायाधीश। फौजदारी न्यायालय का न्यायाधीश। व्यवहारिक क्या है? व्यवहारिक जो है वो दीवानी या धर्मस्थीय न्यायालय का न्यायाधीश था। दीवानी या धर्मस्थीय न्यायालय का न्यायाधीश था, जिसे व्यवहारिक कहा गया है। नेक्स्ट प्रश्न, मौर्य काल में कौन सा बंदरगाह बंगाल में पूर्वी समुद्र पर स्थित था? समुद्र होगा भृग कच्छ बंदरगाह, सोपारा बंदरगाह, ताम्रलिप्त बंदरगाह, कल्याण बंदरगाह। तो देखो पहला जो बंदरगाह लिखा हुआ है ये है भंडोच गुजरात में। भंडोच गुजरात में, भय से आप याद कर सकते हो, भंडोच गुजरात में है। कहाँ पर है? गुजरात में। उसके बाद सोपारा, ये भी महाराष्ट्र में है, महाराष्ट्र में। तो इसी के साथ कल्याण वाला भी कहाँ पर है? महाराष्ट्र में। तो बच कौन सा गया? ताम्रलिप्त। ये कहाँ पर है? बंगाल में, या पूर्वी बंगाल भी कह सकते हैं। ठीक है, सॉरी पश्चिम बंगाल भी कह सकते हैं, पश्चिम बंगाल। नेक्स्ट प्रश्न, अशोक के किस स्तंभ लेख पर चार सिंह की आकृति ऊपरी भाग पर उत्कीर्ण है? रामपुरवा स्तंभ, सारनाथ स्तंभ, वैशाली स्तंभ, लोरिया नंदनगढ़। सबसे पहले तो रामपुरवा है कहाँ? चंपारण बिहार। कहाँ पर है? चंपारण बिहार, जहाँ पर महात्मा गांधी ने अपना पहला सत्याग्रह शुरू किया था।
पहला आंदोलन भारत में कहाँ पर किया था? चंपारण बिहार में 1917 में। राजकुमार शुक्ल ने अवगत करवाया था, नील की खेती हो रही थी। तो रामपुरवा वाला है, यहाँ पर एक बेल है। कितने बेल है? एक बेल। जी आपका सही है उत्तर सारनाथ। चार सिंह कहाँ पर है? सारनाथ। इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा? सारनाथ। ये है कहाँ पर? उत्तर प्रदेश से। वैशाली भी कहाँ पर है? उत्तर प्रदेश में। लोरिया नंदनगढ़ वाला, यहाँ पर भी एक सिंह है, यानी एक ही शेर है, ये है बिहार में। कहाँ पर है? बिहार में। तो दो यहाँ बिहार के हैं, दो ये उत्तर प्रदेश के हैं। नेक्स्ट प्रश्न, चलो ये आज का हमारा अंतिम प्रश्न था। देखो मेरी तरफ से ये पहला वीडियो था जिसमें मैंने आपको बताया ये हमारे जो व्याख्याता के जो पद हैं उनकी क्रमवार लिस्ट है। आप अपने आवेदन कर सकते हैं। अंतिम तारीख 12/10/2019 रात्रि 12 बजे तक, ठीक है। तो मैं आशा करता हूं सभी से कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और जिन्होंने वीडियो देखा है वो लाइक ज़रूर करें। आपको कैसा लगा फीडबैक दें ताकि इसमें और सुधार किया जा सके। जय हिंद, जय भारत।